जीतने के लिए कुछ लोग तलवार और बंदूख ले कर जाते हैं, कुछ लोग चेक बुक और कैश ले कर जाते हैं, भवनाओं के लेवल पर अगर आप ऐसी कोशिश करें, तो हमें से लव अफैर कहते हैं, प्रेम कोई रिष्टा नहीं है, एक रिष्टा एक कलग चीज है, अगर आप एच्छुक हैं, तो आप प्रेम बन सकते हैं, आप अपनी भावनाओं को एक बहुत ही मीठी जगा बना सकते हैं, कुछ टीचर, कुछ गुरू, कुछ गाइड कहेंगे, you know, आप प्रेम कर सकते हैं, पर आपको अटाच नहीं होना चाहिए, आप प्रेम कर सकते हैं, पर शर्ते नहीं होनी चाहिए, तो इसके कई वर्जिन्स हैं, मैं बस इससे समझना चाहती हूँ, ताकि आप बार बार मेरे पास आती रहें, इसका एक आसान तरीका ये है, कि आपको कुछ ऐसा बता दिया जाए, जो आप ना कर सकें, कोई ऐसी सीख दे दें, जिस पर आप कभी अमल न कर पाएं, आपको प्रेम करना चाहिए, पर जुडाव नहीं होना चाहिए, अब आपक प्रेम को तैयार हैं, तो कुछ अच्छा होगा, कोई एक चीज नहीं चाहिए, आपका काम हो, आपका जीवन हो, प्रेम हो या कुछ भी हो, अगर आपको खुद को इसमें पूरा ज्होंकना नहीं आता, तो आप कभी इनके स्वाद को नहीं जान पाएंगे, प्रेम करो उप पर जुड़ो मत, तब आप प्रेम करना ही क्यों चाहते हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि आप किसी को अपने जीवन के, खुद के, एक हिस्से के रूप में शामिल करना चाहते हैं, इसलिए आप प्रेम करते हैं, नहीं मैं प्रेम करता हूं पर मैं जुड़ा नहीं है, इसका मत अचलब ठीक है, आप प्रेम कर सकते हैं और एटाच भी हो सकते हैं ने ने, मैंने ये नहीं कहा ठीक है, मैं मश्वेरी के लिए वापस आ रही हूँ तो आपने क्या कहा? देखे, मैंने बस ये कहा एक इंसान में प्रेम की ये जरूरत क्या है? आपको समझना होगा एक इंसान लगातार, लगातार इंसान हमेशा उससे कुछ जादा होने की चाहत रखता है जैसा कि वो अभीस वक्त है अगर ये चीज एक साधारन बुनियादी शारेरिक अभी व्यक्ति पाती है तो हम इसे सेक्श्वालिटी या कामुक्ता कहते हैं कामुक्ता मतलब बस ये शारेरिक रूप से आप किसी चीज को अपना हिस्सा बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो आपका हिस्सा नहीं है कुछ पलों के लिए आप साफल हो सकते हैं अगर मानसिक रूप से आप ऐसा करें तो इसे लालच, जीत या बस सीधे-सीधे शॉपिंग कह दिया जाता है कुछ लोग जीतने के लिए तलवार और बंदुख लेकर जाते हैं कुछ लोग चेक बुक और कैश और क्रेड़िट कार्ड लेकर जाते हैं बात ये है कि आप किसी चीज़ को अपना हिस्सा बनाना चाहते हैं पूरा प्रयास इसी का है चाहे आपको पैसा चाहिए या दौलत या आप किसी देश पर कबजा करना चाहते हैं ये क्या है कोई चीज जो आप नहीं है आप इसे अपना बनाना चाहते है आपका प्रयास इसे अपना एक हिस्सा बनाने का है अगर ये भावनाओं के स्थर पर होता है अगर आप ऐसा भावनाओं के स्थर पर करते हैं तो हम इसे लव अफेर कहते हैं आप किसी दूसरे को जो आपका एक हिस्सा नहीं है तो आपना एक हिस्सा बनाने की कोशिश कर रहे हैं ये एक love affair है अगर आप इसे जागरूकता से करते हैं तो हमेंसे योग कहते हैं योग का मतलब है मिलन तो ये सब प्रयास ठीक हैं हर चीज की अपनी सुन्दरता है पर इनकी अपनी सीमाएं होती है जब आप बाकी सभी तरीकों की हदों को समझ लेते हैं तो इसमें कुछ गलतिया सही नहीं है बस इतना है कि ये कुछ समय के लिए ही काम करेगा हमेशा के लिए नहीं जब आप कोई अहसास हो जाता है तो आप जागरूकता से समावेश करने की कोशिश करते हैं जब आप जागरूपता से शामिल करने के प्रक्रिया बन जाते हैं, अगर आप यहाँ बैठकर हर चीज़ को खुद के जैसा ही अन्वोग करते हैं, तब आपको योगी कहा जाता है, ठीक है? तो ये एक सफ़ल लव अफैर है. आपने कहा प्रेम और शामिल करना? मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं इस कमरे में सबसे प्रेम कैसे करूँ? आप नहीं कर सकती हैं. कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें आप प्रेम नहीं कर सकती हैं. मैं मुश्किल से उपर तक देख पा रही हूँ. तो आप अप अपने प्रेम में सभी को कैसे शामिल करें? देखे क्यूंकि आप प्यार को एक ऐसी चीज की तरह देख रही हैं जो आपको होता है या आप प्यार की प्रक्रिया को होने देते हैं, केवल इसी लिए कि आप किसी विशेश गुन की सराहना करते हैं, किसी की नाकाकार या उनके दिमाग काकार या उनके विचार या उनकी भावना या उनके बोलने का तरीका है, जिस तरह से वो काम करते हैं, या जैसे वो आपको देखते हैं, कुछ है साथ, बहुत सारी चीज़ है, यह उस पर निर्बर है, जो आपको सुईकार है, अगर उन्होंने कुछ ऐसा किया जो आपको सुईकार या नहीं है, तो प्रेम हो या आपको खुशी हो, यह सिर्फ आपके भीतर ही होता है, यह कभी, लोग कहते हैं प्रेम हवा में है, नहीं, क्योंकि आप अपनी भावनाओं में बहुत मधुर अनभव कर रहे हैं, अचानक हवा उमंग भरी महसूस होती है, हमेशा से ऐसी है, आप पूरा जीवन इससे चूकते रहे, अब आप इसे महसूस करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, तो इनसान का जो भी अनुभव है, प्रेम या घ्रना, चाहे वो जो भी हो, यह सिर्फ आपके भीतर होता है, मैं यह कह रहा हूँ, कि कमसंगाम आपके भीतर जो होता है, वो आपकी मर्जी से हो, आप को इसे जागरुकता से करना चाहिए, अगर आप, अगर आपका अनुभव या आपके भीतर जो हो रहा है, वो आपकी मर्जी से हो रहा है, तो क्या समस्या है, यह सिर्फ आपके भीतर होता है, प्रेम कोई रिष्टा नहीं है, रिष्टा एक अलग चीज़ है, प्रेम आपक क्यों नहीं देख सकती, क्योंकि यह आस्मान से प्रेम करने की बात नहीं है, यह आपकी भावनाओं में मिठास होने की बात है, अगर आपकी भावनाओं मदोर हैं, तो आप जो भी देखेंगे एक खास तरीके से देखेंगे, इस तरह आप में बुरी भावनाओं हैं, तो आपने प्रेम को हमेशा किसी से जोडा है, ना, ना, ये किसी और के बारे में नहीं है, प्रेम कोई करने वाली चीज नहीं है, ये कुछ ऐसा है जो आप बन सकते हैं, अगर आपे चुक हैं तो आप प्रेम बन सकते हैं, आप अपनी भावनाओं को एक बहुती मधूर जगा बन अगर आप अपने शरीर को बहुत मधूर बना दें, तो ये सुख बन जाता है, अगर आप यहाँ बैठें, यहाँ बैठ कर सांस लेना ही एक बहुत बड़ा सुख हो सकता है, हम लोगों को यही तो सिखा रहे हैं, अगर आप बैठें, मैं आपको लाखों लोग ऐसे दिखाऊ अगर वो अपनी आखें बंद कर बैठें, तो आनंद के आंस वो ऐसे ही बहेंगे, कुछ नहीं, बस अपनी आखें बंद की हुए वो आनंद में, उनके शरीर की हर कोशिका से आनंद बह रहे हैं, क्योंकि शरीर इतना मधूर बन गया है, अगर आपका मन मधूर हो जाए, त अगर आपके आसपास का माहूल मधूर हो जाए, तो आप इसे सफलता कहते है, अब आप किसी साथ अपनी सफलता को प्रेम कह रहे हैं, ये गलती है, आपकी किसी के साथ सफलता की कहानी है, यानि आपने अपने और मान लीजे, आपके आसपास 5-10 लोगों के भीच आपने क्योंकि इसमें बहुत सारे management की जरुरत होती है। हाँ, होती है। हाँ या ना। हाँ, होती है। हाँ, पर आपको प्रेम मैं होने के लिए कोई management नहीं चाहिए। अगर आप बस अपनी भावनाओं को मधूर बना लें। ये कुछ ऐसा नहीं है जो आप करते हैं, ये कुछ ऐसा मैं जो आप बन सकते हैं। ये बड़ी प्यारी अच्छी लगने वाली बात थ। ये अच्छी लगने वाली बात, ये वैसी है, जैसी है, मतलब आपको वाकही इसकी practice करनी पड़ेगी। क्यों। क्योंकि मुझे लगता है देखे मैं बस यही तो कह रहा हूँ अगर ये एक काम होता तो काम को आप प्राक्टिस से परफेक्ट बना लेते हैं अगर ये एक काम होतो मैं कह रहा हूँ प्रेम कोई काम नहीं है क्या स्वास्थ एक काम है क्या आप स्वास्थ होने की आक्टिंग कर रही हैं। नहीं। मुझे पता आप एक आक्टर हैं पर आप स्वास्थ होने की आक्टिंग नहीं कर रही हैं। नहीं। तो स्वास्थ है क्योंकि हमने कुछ चीजें की हैं और इसलिए स्वास्थ हैं ना। ओ, हमने चीज़ें नहीं किये, हमें मिला है, अरे बेशक हमने किये हैं, ना, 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 अरे, हमें दिया गया है, पर अगर आप खराब खाना खालें, बुरी तरह जीएं, तो आप स्वास्त नहीं रहेंगी हैं, हमने अपना स्वास्त सम्हालने के लिए कुछ चीज़ें की हैं जो आपके भीतर यहां हो सकता है, आप उसे अपने आसपास माहौल बना कर संभालने की कोशिश कर रही हैं, जिसे करना बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि संसार में 100% आपका मनचाहा कभी नहीं होगा, कुछ हट तक हम इसे संभाल सकते हैं, पर हम इसे खुद पूरी तरह मैने कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कई ताकते शामिल होती हैं.